एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो स्वागत है एक और वीडियो के साथ। एंड सभी लोग वीडियो को लाइक कर लो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। जैसा कि आप सभी को पता है कि आपका UGEAC का जो सेकेंड राउंड का जो ADMISSION था वो कैंसिल हो चुका है और सेकेंड राउंड का ADMISSION कैंसिल हुआ है तो अब आगे क्या प्रोसेस होगा, मतलब कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, क्या आपको जो कॉलेज मिला था फर्स्ट राउंड सेकेंड राउंड में उसका कॉल हो कॉलेज फ़ी मिलेगा वापस या हॉस्टल फ़ी आपको वापस मिलेगा या नहीं मिलेगा, उसके बारे में डिटेल बात करेंगे इस वीडियो में, ठीक है। सो वीडियो को लास्ट तक देखना है, चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक जरूर करना और इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट के भी बारे में बात करेंगे। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आपका UGEAC का जो ADMISSION है वो कैंसिल कर दिया गया है सेकेंड राउंड का, और वो जो ADMISSION है अब आपका होगा दो तारीख को अलॉटमेंट लेटर आएगा, यानी कि कल, ठीक है। कल आपका अलॉटमेंट लेटर आएगा, जिसका ADMISSION जो चलेगा तीन तारीख से छः तारीख तक आपका ADMISSION का प्रोसेस चलने वाला है पूरा, ठीक है। सो ADMISSION का प्रोसेस आपका कब तक चलने वाला है? दो तीन तारीख से छः तारीख। सो आपका जो ADMISSION होगा वो तीन तारीख से छः तारीख के बीच में होगा। अलॉटमेंट लेटर आपका कल आ जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद हम बात कर लेते हैं कि ADMISSION में क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे। देखो बाबू, अगर सेम कॉलेज मिलता है तो सिर्फ आपको अलॉटमेंट लेटर दूसरा लगेगा, मतलब कि जो कल अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करेगा वो अलॉटमेंट लेटर लगेगा, ठीक है। सेम कॉलेज वालों को ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा, उनको ज़्यादा परेशानी झेलने को नहीं मिलेगा, लेकिन जिनको नया कॉलेज मिलेगा उनको थोड़ा सा परेशानी झेलने को मिलेगा, क्योंकि उनको मुंगेर से सबसे, मतलब कि जो भी कॉलेज उनको मिलेगा वहाँ से सबसे पहले उनको डॉक्यूमेंट लेके आना पड़ेगा, उसके बाद वहाँ पे ADMISSION होगा, ठीक है। सो सबसे पहले आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा इसके बारे में अगर हम बात करें, जिनको नया कॉलेज अलॉट होगा या फिर दूसरा कॉलेज अलॉट होगा, उनको जितने भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है टेंथ ट्वेल्व का, माइग्रेशन हो गया, सीएलसी हो गया ट्वेल्व का, ठीक है, फिर पासिंग सर्टिफिकेट हो गया, मार्कशीट हो गया, कैरेक्टर सर्टिफिकेट हो गया, ये सब सारा चीज़, एडमिट कार्ड हो गया, सारा चीज़ आपको वापस लाना पड़ेगा, जो कि आपने फर्स्ट जब पहला सेकेंड राउंड का अलॉटमेंट लेटर आया था उस समय जो आपने कॉलेज में जमा किया था वो सारा चीज़ आपको फिर से जमा करना पड़ेगा, ठीक है। सो सबसे पहले क्या करना है कि जिनको न्यू कॉलेज अलॉट हुआ पता तो चल ही गया होगा, ठीक है, क्योंकि लिस्ट अभी देख रहे हैं कि ग्रुप में चल ही रहा है, तो वो, वो लिस्ट आपको सबसे पहले अपना नाम देख लेना है। अगर आपको नया कॉलेज कोई अलॉट हुआ है सो आपको क्या करना है कि जो भी कॉलेज आपको अलॉट हुआ वहाँ पे जाके आपको सबसे पहले डॉक्यूमेंट ले लेना है, और डॉक्यूमेंट लेने के बाद आपको जो भी कॉलेज अलॉट हुआ वहाँ पे जाके ADMISSION करवा लेना। आपका ADMISSION में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ADMISSION हो जाएगा, बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। और डॉक्यूमेंट वही न्यू अलॉटमेंट ले, लेटर लगेगा, new part A part B का आपका फॉर्म लगेगा, चेक स्लिप लगेगा, फिर आपका जाति आवासीय आय लगेगा, फिर आपका बहुत सारी चीज़ें लगेंगे, ठीक है। जाति आवासीय आय लगेंगे, टेंथ ट्वेल्व का प्रॉपर मार्कशीट लगेंगे, अगर आप S C S C S C S T से हो तो S C S T certificate लगेगा। जो भी डॉक्यूमेंट आपने सेकेंड राउंड में दिया था वो सारा डॉक्यूमेंट आपको फिर से फोटो कॉपी करवा के एंड ओरिजिनल नए कॉलेज में लेके जाना है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कि आपका जो फर्स्ट अलॉटमेंट लेटर आया था सेकेंड राउंड का, उस समय आपका जो ADMISSION FEE लगा था और हॉस्टल फ़ी वापस होगा कि नहीं होगा। बाबू हो जाएगा, लेकिन अगर आप कल के चक्कर में रहोगे तो थोड़ा सा दिक्कत होगा। देखो, क्योंकि आपको तीन दिन के अंदर ADMISSION लेना, तो अगर आपको ADMISSION लेना है तो आप दो, आप सबसे पहले डॉक्यूमेंट पे ध्यान देना, डॉक्यूमेंट मिल जाए आराम से पहले जो भी कॉलेज आपको अलॉट हुआ उस कॉलेज में ADMISSION ले लेना, उसके बाद, ठीक है, उसके बाद आप आराम से जाके कॉलेज में आप अपना नाम कटवा, मतलब कि रिटर्न रिटर्न के लिए आप अप्लीकेशन लिख के दे देना, जिसमें आपका आ, क्या बोलते हैं account number and IFSC code सारा शो करेगा और उसके हिसाब से आपके अकाउंट में पैसा आ जाएगा। तो आपको पता चल गया कि कैसे क्या करना है। बिल्कुल भी टेंशन लेना नहीं है, घबराना नहीं है। देखो, हो सकता है मे बी आपको सेकंड राउंड में अच्छा कॉलेज मिल गया होगा, पहले राउंड में आप मतलब कि जो पहला बार जब सेकेंड राउंड का अलॉटमेंट लेटर आया था उस समय अच्छा कॉलेज नहीं मिला होगा, तो इस बार अच्छा कॉलेज मिल गया होगा। और बहुत सारे बच्चों को फर्स्ट सेकेंड राउंड का जब अलॉटमेंट लेटर आया था उस समय अच्छा कॉलेज मिला होगा, सेकेंड राउंड में नहीं मिला है, री री अलॉटमेंट जब हुआ है तब नहीं मिला है। सो ऐसा कोई दिक्कत नहीं है कि आपको कॉलेज से रिलेटेड कोई दिक्कत होगा, बिल्कुल भी टेंशन नहीं ले, अच्छे से पढ़ाई करो और मन लगा के करो जहाँ भी मिला है। मैं समझ सकता हूँ आपको बहुत ज़्यादा दौड़ धूप करना पड़ेगा, बट निराश मत होना यार, अच्छे से मेहनत करो और पढ़ाई लो, ADMISSION कराओ जल्दी जल्दी। I hope आप सभी को सारा डाउट क्लियर होगा। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.